नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM exam जो दो डेट का भी बचा हुआ है, जैसे कि 11 और 12 जनवरी वाले परीक्षा भी बचे हुए हैं, तो उसमें किस टॉपिक को आपको रिवाइज करना है, साथ ही पाँच जनवरी को कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे। जैसे कि अभ्यर्थियों के द्वारा जो क्वेश्चन मेरे पास आए हैं वो सारी अपडेट हम आपको इसमें देंगे, क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं और किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं और किस टॉपिक को आपको अब बचे हुए समय में ज़्यादातर रिवाइज करने हैं। तो जो भी कैंडिडेट ग्यारह और बारह जनवरी को एग्ज़ाम देने वाले हैं वो सारे कैंडिडेट ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखें। इस वीडियो में आपको सारी जानकारियाँ मिलने वाले हैं आपके एग्ज़ाम को लेकर, क्योंकि अब आपके पास बहुत ज़्यादा समय भी नहीं है। जैसे कि आज छः जनवरी हो गया तो आपके पास अब कम ही समय बचे हैं, तो ऐसे में आपके पास अभी भी रिवाइज करने का समय है। आपके पास चार दिन बहुत समय होते हैं आपके ऑब्जेक्टिव के लिए। अगर आप एक दिन में दो सौ भी क्वेश्चन पढ़ते हैं तो आप चार दिन में आठ सौ, एक हज़ार के आसपास में पढ़ सकते हैं। और एक सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव दो सौ पढ़ना बहुत बड़ी बात नहीं है, सिर्फ ऑब्जेक्टिव ही आप लोगों को देखकर जाने हैं। तो जैसे कि हम क्वेश्चन की तरफ भी आपको लेकर चलेंगे, क्वेश्चन का भी कलेक्शन है। तो आप लोग यदि जिन कैंडिडेट ने अभी तक मैराथन क्लास नहीं लिए हैं उनको हम पंद्रह सोलह लेक्चर सब, मतलब ज़्यादा देर का नहीं है, आधे घंटा का है, तीस पैंतीस मिनट का, सारे लेक्चर हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिसमें कि पूरी सब्जेक्ट का जो सिलेबस जो बीटीएससी का था सब्जेक्ट का, वो सारे सिलेबस का हम आपको ऑब्जेक्टिव सारे कवर करके दे रहे हैं। तो जो पहले से ले चुके हैं उनके लिए तो बेनिफिट है ही, और जो नहीं लिए हैं वो सारे कैंडिडेट इस नंबर पर व्हाट्सअप करें और अभी आप पीडीएफ और क्लास ले ले। हम आपको व्हाट्सएप पे सारा कुछ भेज देंगे। इसके लिए आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट करें, आपको सारा कुछ तुरंत भेज दिया जाएगा। जैसे ही आप व्हाट्सअप करिएगा आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगे और पेमेंट करने पर आपको क्लास और पीडीएफ दोनों कुछ प्रोवाइड तुरंत कर दिया जाएगा। और ये आपका जो क्लासेस चलाया गया था मैराथन, वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित हो रहे हैं। तो क्वेश्चन भी हम क्वेश्चन का भी एनालिसिस करेंगे, जैसे कि किस टॉपिक से कितने आ रहे हैं वो हम जैसे कि आपको बताए भी थे, ये सब क्वेश्चन हम लोग देख चुके थे, एक बार नहीं कई बार इन सारे क्वेश्चन को देखे थे। तो ये सब आपको आ, कल रात में भी हम जब रिवाइज करवा रहे थे उस टाइम भी ये देखे थे। काफ़ी जो ल्यूटियम्स होते हैं उसमें कौन सा हार्मोन स्रावित होते हैं, ये कई बार आ गए हैं। अपगार स्कोर में क्या-क्या चेक किए जाते हैं, इसको भी हम लोग कई बार देखे हैं। तो इस तरीके से और मतलब कि गर्भावस्था में कौन से सप्ताह के दौरान क्विकिंग का जो किया जाता है, मतलब कि ये आप क्वेश्चन से थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर लिखने का अनुमति नहीं रहती है, तो किसी तरीके से क्वेश्चन आते हैं बाहर, क्योंकि आप सबको पता है कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है। तो इसमें जैसे ही मतलब कुछ क्वेश्चन किसी कैंडिडेट, यदि आपको एक भी क्वेश्चन याद है जिनका एग्जाम हो चुका है तो वो कमेंट सेशन में ज़रूर लिखें। तो इसी तरीके से हमारे पास क्वेश्चन का कलेक्शन आते हैं तो हम आपको बता रहे हैं। और आप लोग ज़रूर से ज़रूर जिनका ग्यारह बारह का एग्ज़ाम है वो क्लास ले ले, क्योंकि अब भी आपके पास समय है, आप रिवाइज कर सकते हैं, अभी आपके पास सफिशिएंट समय है बचा हुआ। तो आप लोग बिना सोचे आप लोग ज़रूर कांटेक्ट करें। और पीडीएफ और जो मैराथन क्लास है वो हम आपको पन, पन, सोलह सत्रह लेक्चर होंगे अभी, वो फ़िलहाल हम आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर देंगे और आप चार पाँच दिन में रिवाइज कर सकते हैं। आधे घंटा का लेक्चर है, एक दिन में तीन चार भी देखिएगा तो चार दिन में समाप्त हो जाएगा और आपके माइंड में रहेंगे क्वेश्चन, क्योंकि अब नज़दीक आ गया, अब जो पढ़िएगा वो आपके दिमाग में रहेगा, तो वो रहेगा तो आप वहाँ पे बना सकते हैं, लिख के आ सकते हैं। और जिनका जितना करेक्ट होंगे उन्हीं का मेरिट बनेगा, ये तो आपको पता है, क्योंकि रिजल्ट हो जाने से तो होंगे नहीं, जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा उन्हीं कैंडिडेटों को जॉब होने वाले हैं। तो आप लोग बिना देरी किए हुए मैराथन क्लास ज़रूर ले लें। और भी यदि अपडेट कोई आते हैं एग्ज़ाम के रिगार्डिंग और भी क्वेश्चन हमारे पास आते हैं तो वो हम आपको सारी कलेक्शन बताएंगे। Thank you.